आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूं ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभिवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा तक उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसईयम देश हित में करतेवे पालन के संकल्पगा एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे में देश की सभी राज्यसरकारों से आगरे करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नेत्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है, NCC है, NSS है, कई वा संगठन है सिबिल सुसाइटी है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जंता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम जंता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं